जलवायु परिवर्तन की सबसे ज्यादा मार झेलने वाली प्रजातियों में एक है ध्रुवीय भालू यानी पोलर बेयर। ये परभक्षी बेहद नाजुक और गतिशील जमीन पर शिकार करते हैं, आर्कटिक सागर पर मौजूद बर्फ के ऊपर। ये स्टडी दिखाती है कि ध्रुवीय भालुओं का बचना इस बर्फ पर निर्भर है। वैज्ञानिकों ने उपग्रह के डेटा पर एक मॉडल तैयार किया है जो आने वाले दशकों में आर्कटिक सागर की बर्फ में आने वाली कमी का अनुमान लगाता है। इससे वो अंदाजा लगा पाए हैं कि ऐसा समय कब आएगा कि गर्मियों में शीत निद्रा पर जाने से पहले उन्हें शिकार करने का पर्याप्त समय नहीं मिलेगा। ग्लोबल वार्मिंग की मौजूदा दर के आधार पर शोधकर्ताओं का मानना है कि साल 2100 से पहले ध्रुवीय भालुओं की लगभग पूरी आबादी खत्म हो जाएगी।
वे कम चर्बी जमा करके शीत निद्रा में जा रहे हैं और ये अवधि भी लंबी हो गई है।
तो क्या इसे टाला नहीं जा सकता? क्या हम ध्रुवीय भालुओं को खोने की दिशा में बढ़ रहे हैं?
We're on now is
अभी हम सही दिशा में नहीं जा रहे हैं, लेकिन अगर पूरी दुनिया मिलकर काम करेगी तो हम ग्लोबल वार्मिंग रोककर ध्रुवीय भालुओं को बचा सकते हैं। ऐसा करेंगे तो पृथ्वी पर बाकी जीवों और हमें खुद भी फायदा होगा।
benefit the rest of life on Earth, including ourselves.
जलवायु परिवर्तन के नुकसान पहले से ही आर्कटिक को प्रभावित कर रहे हैं और शोधकर्ताओं का कहना है कि भविष्य को लेकर मिले संकेत सभी जीवों के अस्तित्व के लिए खतरे की चेतावनी है।